हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं dahi fulki, वो भी चने की दाल से। वैसे तो हम बेसन से ही dahi fulki बनाते हैं, पर मैंने आज चने की दाल से dahi fulki बनाई है। एक बार आप इस तरह से बनाएंगे तो कभी बेसन से dahi fulki नहीं बनाएंगे।
तो यहाँ मैंने कुछ मसाले लिए हैं, जिसमें हैं चार लाल साबुत मिर्च, आधा चम्मच ज़ीरा, आठ दस कली लहसुन की। अब इनका मैं पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए पेस्ट हमारा बन चुका है। अब हम ले लेंगे दही। दही हमारी ये डेढ़ सौ या दो सौ ग्राम के आसपास ही होगी, क्योंकि मैं बहुत कम बना रही हूँ। तो अब ये जो हमने पेस्ट बनाया था, ये आधा पेस्ट हम डाल लेंगे इस दही में और आधा बचा के रख देंगे साइड में। दही हमारी तैयार हो चुकी है। अब बना लेंगे हम फुल्की, जिसके लिए मैंने ली है एक बड़ा चम्मच चने की दाल और एक बड़ा चम्मच मूंग की दाल, जिसे मैंने दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था। ये फूल के आधी आधी कटोरी हो चुकी हैं। तो ये जो हमने आधा पेस्ट बचाया था, इसी में दोनों तरह की दाल डालकर हम बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए दोनों दालें हमारी पिस चुकी हैं। अब इसमें डालूंगी मैं बहुत थोड़ा सा खाने का सोडा और आधा चम्मच से भी कम नमक। नमक आप अपने मुताबिक डालें। तो ये मैं रात में बना रही थी, इसलिए मेरे पास पुदीना नहीं था, तो मैंने इसमें डाल दिया फ्रेश ओरेगेनो। ये देखिए ये जो प्लांट है ये ओरेगेनो का ही प्लांट है, इसी के पत्ते तोड़कर मैंने डाले हैं इसमें। तो अब मैं कर लूँगी फुल्कियों को फ्राई। फुल्की फ्राई करने के लिए मैंने बहुत कम ऑयल लिया है, ज़्यादा ऑयल में उनकी शेप अच्छे से नहीं बन पाती। तो फुल्की हमारी फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन्हें डालेंगे दही में। दही में आप पानी या दूध पतला करने के लिए जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा नमक। फिर डायरेक्ट इसी में फुल्कियाँ डाल दूँगी, इन्हें मैं अलग से पानी में नहीं डालूँगी। अब लगाएंगे हम दही फुल्की में तड़का। तो उसके लिए मैंने ली है दो साबुत लाल मिर्च, दो कली लहसुन की और थोड़ा सा ज़ीरा। अगर आप चाहते हैं तड़के में हींग डालना तो आप हींग भी डाल सकते हैं। मैं तड़का लगाते वक्त हींग डालना भूल गई थी। तो देखिए अब मैं डाल दूँगी दही फुल्कियों में तड़का। ऊपर से दही फुल्कियों में जो भी गार्निशिंग आप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मैं तो करती नहीं हूँ, पर यहाँ पर मैंने दिखाने के लिए थोड़ी सी गार्निशिंग कर दी है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।